Welcome to YouTube channel GK GS with Manish sir. मेरे प्यारे दोस्तों, ये हमारा ज्योग्राफी का पार्ट टू सेशन है और आज मैं आपको 50 ज्योग्राफी के महत्वपूर्ण प्रश्नों को करवाऊंगा। इससे पहले दोस्तों मैंने 50 प्रश्न और करवाए थे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए हम शुरू करते हैं आज के महत्वपूर्ण ज्योग्राफी के 50 प्रश्न। तो दोस्तों हमारा पहला प्रश्न है, Aditya L one mission ISRO द्वारा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया, यह कहाँ स्थित है? अर्थात दोस्तों सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो दोस्तों सबसे पहले हम यह जानेंगे कि दोस्तों ये जो आदित्य एल वन है ये क्या है मेरे दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों आदित्य एल वन सूर्य मिशन है, जिसको नास जिस, जिसको दोस्तों आदित्य एल वन को इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया था दो सितंबर को। दोस्तों इसरो के द्वारा कभी से लॉन्च किया गया था? तो दो सितंबर दो हज़ार तेईस को दोस्तों इसे लॉन्च किया गया था। और किसने लॉन्च किया था? इसरो ने लॉन्च किया था। और ये दोस्तों सूर्य के एल वन पॉइंट पर जाकर के सूर्य का अध्ययन करेगा। एल वन पॉइंट जो है वो पृथ्वी से करीबन पंद्रह लाख दूर है दोस्तों। कितना दूर है? दूर है पंद्रह लाख किलोमीटर दोस्तों। एल वन पॉइंट जो आपका है ये दूर है किससे? तो पृथ्वी से दूर है। दोस्तों अब हम जानते हैं कि सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र का हेडक्वार्टर कहाँ है दोस्तों? तो श्रीहरिकोटा में है। और इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो बेंगलुरु में है इसरो का हेडक्वार्टर। और इसरो का ये मिशन था आदित्य एल वन, जिसे दो सितंबर दो हज़ार तेईस को P S L V C fifty seven नामक रॉकेट से लॉन्च किया गया था। दोस्तों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है मेरे लाल एवं लालियों, पृथ्वी दोस्तों निम्नलिखित में कौन सा पार्थिव ग्रह नहीं है? निम्नलिखित में कौन सा पार्थिव ग्रह दोस्तों नहीं है? देखो दोस्तों ग्रहों को दो भागों में बांटा गया है। दोस्तों ग्रहों को कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में बांटा गया है। एक दोस्तों आंतरिक ग्रह है और दूसरा है दोस्तों पार्थिव ग्रह। आंतरिक ग्रह दोस्तों आंतरिक ग्रह को ही कहते हैं पार्थिव ग्रह। तो एक है आपका आंतरिक या पार्थिव ग्रह और दूसरा है बाहरी या जोवियोन ग्रह। तो आपका क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह पार्थिव ग्रह नहीं है? तो दोस्तों देखो पार्थिव ग्रह चार है। कौन कौन से? तो सूर्य से दूरी के अनुसार दोस्तों जो सूर्य से दूरी के करीब में है वही पार्थिव ग्रह है। यानी कि दोस्तों बुध आपका जो है ये पार्थिव ग्रह है, दोस्तों शुक्र आपका पार्थिव ग्रह है, पृथ्वी आपका पार्थिव ग्रह है और मंगल आपका पार्थिव ग्रह है। तो बृहस्पति दोस्तों क्या है? तो बृहस्पति है जोवियोन ग्रह अर्थात बाहरी ग्रह। पार्थिव ग्रह किसे कहते हैं? तो जिसका निर्माण सूर्य के निकट हुआ है, तापमान उसका अत्यधिक होगा, गुरुत्वाकर्षण शक्ति कम होगा, आकार में छोटे होने के कारण दोस्तों। और पार्थिव ग्रह कौन कौन से हैं? तो याद रखना मरकरी, शुक्र, वेनस, पृथ्वी, अर्थ, मंगल अर्थात मार्स दोस्तों। तो ये चार ग्रह दोस्तों जो आपके हैं ये पार्थिव ग्रह हैं और चार ग्रह बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण जो है ये जोवियोन ग्रह हैं। मेरे दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, देखो दोस्तों, सबसे बड़ा पार्थिव ग्रह कौन सा है? यानी कि दोस्तों सबसे बड़ा आंतरिक ग्रह कौन सा है? तो मैंने अभी जस्ट बताया चार दोस्तों जो है ये पार्थिव ग्रह है। इस चार पार्थिव ग्रह में सबसे बड़ा ग्रह जो आपका है वो पृथ्वी है। दोस्तों देखो ये हमारा सन है, सन से दूरी के अनुसार दोस्तों बुध है, बुध के बाद शुक्र है, शुक्र के बाद पृथ्वी है और पृथ्वी के बाद दोस्तों क्या है? मंगल है। यही चारों ग्रह पार्थिव है और इस चारों ग्रह में सबसे बड़ा ग्रह जो आपका है ये पृथ्वी है। वैसे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। और छोटा ग्रह दोस्तों कौन है? तो बुध है, याद रखना। मेरे प्यारे दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, द्रव्यमान के अनुसार ग्रहों को घटते क्रम में व्यवस्थित करें। किसके अनुसार दोस्तों? तो द्रव्यमान के अनुसार ग्रहों को घटते क्रम में व्यवस्थित करें। तो द्रव्यमान के अनुसार दोस्तों सबसे पहले जो आपका आ जाएगा वो आ जाएगा बृहस्पति। कौन आएगा दोस्तों? बृहस्पति। तो ऑप्शन ए और बी में दोस्तों बृहस्पति है। बृहस्पति के बाद दोस्तों कौन आएगा? तो शनि आएगा दोस्तों। शनि दोनों में दोस्तों है। शनि के बाद दोस्तों कौन सा आ जाएगा? तो वरुण आ जाएगा। क्या आएगा? वरुण। उसके बाद क्या आएगा? अरुण। तो दोस्तों ये बी इसका आंसर सही होगा कि द्रव्यमान के अनुसार ग्रहों के घटते क्रम में बृहस्पति है, शनि है, वरुण है, अरुण है दोस्तों। वरुण, अरुण, अरुण के बाद पृथ्वी हो जाएगा, पृथ्वी के बाद दोस्तों शुक्र हो जाएगा, शुक्र के बाद मंगल हो जाएगा और मंगल के बाद बुध हो जाएगा। यानी कि द्रव्यमान के अनुसार दोस्तों सबसे पहले स्थान पे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। और छोटा ग्रह कौन सा मेरे लाल एवं लालियो? तो बुध है। याद रखना मेरे प्यारे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किन दो ग्रहों के बीच पृथ्वी है? पृथ्वी दोस्तों कौन से दो ग्रह के बीच है पृथ्वी दोस्तों? तो दोस्तों याद रखना दोस्तों, पृथ्वी दोस्तों आपका है ये शुक्र और मंगल के बीच है। किसके बीच दोस्तों है? शुक्र और मंगल के बीच पृथ्वी है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। याद रखना दोस्तों ये हमारा सूर्य है, सूर्य के बाद आ जाएगा बुध, बुध के बाद दोस्तों आ जाएगा कौन सा ग्रह? तो शुक्र आ जाएगा। शुक्र के बाद क्या आ जाएगा? पृथ्वी, पृथ्वी के बाद मंगल ग्रह, लाल ग्रह, मंगल के बाद बृहस्पति ग्रह, बृहस्पति के बाद शनि, शनि के बाद दोस्तों अरुण और अरुण के बाद दोस्तों क्या हो जाएगा? तो वरुण। ग्रहों की संख्या कितनी है? चार और चार आठ। चार दोस्तों हो जाएंगे आपके कौन, चार ग्रह दोस्तों कौन से हो जाएंगे? तो पार्थिव ग्रह हो जाएंगे और चार हो जाएंगे जोवियन ग्रह। याद रखना मेरे लाल एवं लालियों। तो मेरे प्यारे दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, सौरमंडल के किस ग्रह में दिन अत्यधिक जो होता है वो गर्म होता है? सौरमंडल के किस ग्रह में दिन अत्यधिक गर्म होता है? तो याद रखना मेरे लाल एवं लालियों, जो सूर्य के सबसे निकट है, तो सूर्य के निकट बुध है। बुध दोस्तों सौरमंडल के किस ग्रह में दिन सबसे अत्यधिक गर्म होता है? तो बुध का दिन सबसे अत्यधिक गर्म होता है, 427 डिग्री इसका सेल्सियस होता है दिन का।
कितना होता है मेरे लाल एवं लालियों? तो 427 डिग्री। और रात का दोस्तों तापमान जो होता है बुध का, वो बहुत ही ठंडा होता है, माइनस एक सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस दोस्तों जो होता है, ये बुध का तापमान होता है रा, दोस्तों रात का, याद रखना। दोस्तों बुध से और क्या प्रश्न बनता है? तो बुध दोस्तों सौरमंडल का सबसे छोटा और हल्का ग्रह दोस्तों कौन सा है? तो बुध है। सौरमंडल का सबसे छोटा और हल्का ग्रह कौन सा है मेरे लाल एवं लालियों? तो बुध है, याद रखना मेरे दोस्तों। दोस्तों बुध जो है ये परिक्रमा करता है अठासी दिनों में दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों रातें अत्यधिक बर्फीली होती है। और दोस्तों यहाँ से एक और प्रश्न बनता है कि बुध के पास कोई उपग्रह नहीं है, बुध के पास कोई भी उपग्रह नहीं है। मेरे लाल एवं लालियों, हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या है? देखो, सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो शुक्र दोस्तों सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह है। और दोस्तों शुक्र को का अन्य नाम दोस्तों कई सारा है, जैसे पृथ्वी की बहन, भगनी ग्रह दोस्तों, सांझ का तारा, इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार के नाम से जानते हैं शुक्र को। दोस्तों शुक्र पर जो मानवीय मिशन गया है, मानव के द्वारा दोस्तों जो लॉन्च किया गया मिशन है वो है मैरिनर टू, वेनेरा। दोस्तों ये सब दोस्तों मानवीय मिशन है शुक्र के लिए। तो मेरे दोस्तों मंगल ग्रह को बोलते हैं लाल ग्रह, बृहस्पति को बोलते हैं पीला ग्रह और शनि को बोलते हैं करिकवा ग्रह, काला ग्रह शनि को बोलते हैं मेरे लाल एवं लालियों। दोस्तों शुक्र से और भी प्रश्न बनता है कि शुक्र जो दोस्तों आपका है ये पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह दोस्तों कौन सा है? तो शुक्र है। और शुक्र जो दोस्तों है ये सूर्य की परिक्रमा जो करती है वो दक्षिणावर्त करती है। सभी ग्रह दोस्तों सूर्य की परिक्रमा दोस्तों दक्षिणावर्त नहीं करती है, केवल शुक्र है और एक और ग्रह है, उस ग्रह का नाम बताओ कि और कौन सा ग्रह दोस्तों है जो पृथ्वी की परिक्रमा दक्षिणावर्त अर्थात पूर्व से पश्चिम की दिशा में करती है। सूर्य पर दोस्तों शुक्र पर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा सर्वाधिक है, इसलिए प्रेशर कुकर जैसी स्थिति है शुक्र ग्रह की, याद रखना मेरे लाल एवं लालियों। हमारा अगला प्रश्न दोस्तों है, निम्नलिखित में किस ग्रह के कोई उपग्रह नहीं है? कौन सा ऐसा ग्रह है दोस्तों जिसके पास कोई भी उपग्रह नहीं है? तो मैंने अभी आपको एक उपग्रह के बारे में बताया दोस्तों जिसके पास कोई उपग्रह नहीं है, वो उपग्रह दोस्तों बुध है और शुक्र दोस्तों, बुध और शुक्र के पास कोई भी उपग्रह नहीं है। आठवां का आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा मेरे लाल एवं लालियो दोस्तों। तो बुध और शुक्र, बुध दोस्तों जिसका दिन अत्यधिक गर्म होता है और रातें अत्यधिक बर्फीली होती है। और शुक्र दोस्तों सबसे गर्म ग्रह दोस्तों कौन सा है? तो शुक्र दोस्तों सबसे गर्म ग्रह है सौरमंडल का मेरे लाल एवं लालियो। मेरे दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, किस ग्रह को पृथ्वी की भगनी ग्रह के नाम से जानते हैं? तो मैंने तुरंत बोला शुक्र ग्रह को दोस्तों पृथ्वी की भगनी ग्रह के नाम से जानते हैं, पृथ्वी की बहन के नाम से जानते हैं, जुड़वा ग्रह के नाम से जानते हैं, सांझ का तारा और भोर के तारा के नाम से जानते हैं। किसको? तो शुक्र को जानते हैं मेरे लाल एवं लालियों। और शुक्र दोस्तों जो आपका है इसके पास कोई भी उपग्रह नहीं है और बुध के पास भी कोई भी उपग्रह नहीं है मेरे लाल एवं लालियों। तो मेरे प्यारे दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे निकट है?
दोस्तों देखो, अब आपको पता है कि सूर्य के सबसे निकट जो आपका दोस्तों है वो कौन सा ग्रह है? तो बुध है। लेकिन ऑप्शन में बुध नहीं है, देख रहे होगे आप, ऑप्शन में बुध नहीं है। दोस्तों बुध के बाद कौन सा ग्रह है? शुक्र है। तो दोस्तों क्या शुक्र ऑप्शन में है? जरा चेक करो एक बार। दोस्तों देखो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, कि दोस्तों निम्नलिखित में कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे निकट है? तो शुक्र है। दोस्तों शुक्र के बाद अगर बात करें तो पृथ्वी हो जाएगा। पृथ्वी के बाद कौन सा ग्रह? मंगल हो जाएगा। मंगल के बाद बृहस्पति हो जाएगा। बृहस्पति के बाद दोस्तों शनि हो जाएगा। शनि के बाद दोस्तों हो जाएगा अरुण, और अरुण के बाद दोस्तों क्या हो जाएगा? तो वरुण हो जाएगा। मेरे लाले एवं लाली हो, याद रखना मेरे प्यारे दोस्तों। और शुक्र को सांझ का तारा और भोर का तारा बोलते हैं। इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार किस ग्रह को बोला गया है? तो शुक्र को बोला गया है। दोस्तों सूर्य तथा चंद्रमा के बाद तीसरा सबसे चमकीला पिंड कौन सा है? सूर्य तथा चंद्रमा के बाद तीसरा सबसे चमकीला पिंड दोस्तों कौन सा है? दोस्तों तो याद रखना दोस्तों, शुक्र जो दोस्तों आपका है ये सूर्य और चंद्रमा के बाद तीसरा सबसे चमकीला पिंड है। और मेरे दोस्तों मैंने क्या बताया, सबसे चमकीला एवं गर्म ग्रह जो आपका है वो कौन सा है? तो शुक्र है। शुक्र जो दोस्तों आपका है ये सूर्य की परिक्रमा पूर्व से पश्चिम की दिशा में करती है। और पृथ्वी का सबसे निकट ग्रह दोस्तों जो है वो कौन है? शुक्र। दोस्तों देखो पृथ्वी जो आपका है ये शुक्र और मंगल के बीच है, लेकिन दूरी के अकॉर्डिंग देखा जाए तो शुक्र और मंगल में कौन सा पृथ्वी सबसे निकट है? तो शुक्र निकट है दोस्तों। और शुक्र सौरमंडल का दूरी के अनुसार दूसरे स्थान पर ग्रह है, याद रखना मेरे प्यारे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? सूर्य और चंद्रमा के बाद तीसरा सबसे बड़ा चमकीला पिंड कौन सा है? तो क्या बोलोगे आप? शुक्र इसका आंसर हो जाएगा बी मेरे दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों आपका है, निम्नलिखित में किस ग्रह पर आयरन ऑक्साइड की मात्रा सर्वाधिक है? निम्नलिखित में किस ग्रह पर आयरन आयरन ऑक्साइड की मात्रा सर्वाधिक है? तो मंगल ग्रह पर दोस्तों। मंगल ग्रह पर आयरन ऑक्साइड की मात्रा सर्वाधिक है, इसलिए मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जानते हैं। मंगल ग्रह दोस्तों ये आकार में सातवां सबसे बड़ा ग्रह है और सूर्य से दूरी के अनुसार चौथा दोस्तों है। मंगल ग्रह के दो उपग्रह है, उसका नाम है फोमोस और डीमोस दोस्तों। और मंगल ग्रह का अन्य नाम क्या है? लाल ग्रह। क्यों? क्योंकि आयरन ऑक्साइड दोस्तों सर्वाधिक मात्रा में है मंगल ग्रह पर। मेरे दोस्तों मंगल ग्रह दोस्तों जो आपका है वो पृथ्वी के जैसा ही दोस्तों झुका हुआ अपने अक्ष पर है। पृथ्वी दोस्तों साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है और मंगल जो है वो 25 डिग्री झुकी हुई है। अतः मंगल और पृथ्वी पर लगभग दिन रात जो होते हैं, दिन रात की अवधि दोनों समान होती है। याद रखना मेरे लाल एवं लालियों। मेरे प्यारे दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? मंगल हो जाएगा। दोस्तों मंगल को क्या बोलते हैं? लाल ग्रह बोलते हैं, याद रखना। हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किस ग्रह पर सक्रिय ज्वालामुखी स्थित नहीं है? निम्नलिखित में किस ग्रह पर सक्रिय ज्वालामुखी स्थित नहीं है? तो याद रखना मंगल ग्रह पर दोस्तों ज्वालामुखी तो है, लेकिन एक्टिव वोल्केनो मंगल ग्रह पर नहीं है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? तिरसठ का डी हो जाएगा। दोस्तों अब मंगल ग्रह पर दोस्तों सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी है ओलिम्पस मेसी मंगल ग्रह पर ही है।
मंगल ग्रह पर ही सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी कौन सा है? ओलिप्स मेसी। याद रखना, मंगल ग्रह पर सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है। मैंने आपसे क्वेश्चन में पूछा सक्रिय ज्वालामुखी दोस्तों किस ग्रह पर नहीं है, तो क्या बोलोगे आप? मंगल ग्रह पर नहीं। और दोस्तों कौन कौन से ग्रह पर सक्रिय ज्वालामुखी है ये भी जान लो। तो पांच ग्रह पर दोस्तों एक्टिव वोल्केनो है। दोस्तों तीन तो आपको ऑप्शन में ही दिख रहे हैं, बृहस्पति हो जाएगा, शुक्र हो जाएगा, वरुण हो जाएगा। पृथ्वी भी दोस्तों है, पृथ्वी की लायु दोस्तों दुनिया का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी है। तो याद रखना बृहस्पति, शनि, शुक्र, वरुण, पृथ्वी। बृहस्पति, शनि, शुक्र, वरुण और पृथ्वी दोस्तों ये पांच ग्रह पर सक्रिय ज्वालामुखी है। दोस्तों जब भी आप मेरी वीडियो को देखो तो कॉपी और पेन को साथ लेके बैठो। जो जानकारी दोस्तों यहाँ पे नोटेड नहीं होती है उसको आप दोस्तों खुद से लिख लिया करो। बाकी मैं इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे भेज दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो मेरे दोस्तों हम चौदहवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पृथ्वी का सर्वोच्च बिंदु कौन सा है? सर्वोच्च मतलब दोस्तों क्या होता है? ऊंचा बिंदु। पृथ्वी का सबसे ऊंचा बिंदु कौन सा है? सर्वोच्च बिंदु कौन सा है दोस्तों? तो माउंट एवरेस्ट दोस्तों। माउंट एवरेस्ट पृथ्वी का सर्वोच्च बिंदु है। दोस्तों माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? अठासी उनचास मीटर है। और माउंट एवरेस्ट कहाँ है? नेपाल में है मेरे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है सौरमंडल का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी ओलिप्स मेसी। सही कर लेना, ओलिप्स मेसी कौन सा? ओलिप्स मेसी किस ग्रह पर स्थित है? तो सौरमंडल का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी दोस्तों ओलिप्स मेसी जो है ये मंगल ग्रह पर स्थित है। अब दोस्तों मंगल तो याद रखना, मंगल ग्रह को बोलते हैं लाल ग्रह। मंगल ग्रह पर पृथ्वी के समान ही दिन रात होता है। मंगल ग्रह के पास दो उपग्रह हैं, फोबोस और डीमोस। दोस्तों दोस्तों सौरमंडल का सबसे सबसे बड़ा ज्वालामुखी जो दोस्तों आपका है वो ओलिप्स मेसी मंगल ग्रह पर ही है। और सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत निक्स ओलंपिया, क्या दोस्तों? तो निक्स ओलंपिया सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत है जो किस ग्रह पर है? तो मंगल ग्रह पर है। और मंगल ग्रह का अन्य नाम क्या है? लाल ग्रह। मेरे दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। किस ग्रह पर पृथ्वी के समान दिन रात होता है? तो मैंने आपको तुरंत बताया है इसके बारे में, आप बताओ कमेंट बॉक्स में कि किस ग्रह पर पृथ्वी के समान दिन और रात होते हैं। और जो दोस्तों इस इस ऑप्शन में जो राइट आंसर है उसके बारे में आप जो भी अभी सीखा आपने उसकी जानकारी दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में दो। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान द्वारा मंगलयान कब लॉन्च किया गया था? दोस्तों देखो, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान अर्थात इसरो, इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है और इसरो की स्थापना हुई थी फिफ्टीन अगस्त 1969 को। और इसरो ने दोस्तों मंगलयान को कब लॉन्च किया था? तो याद रखना पाँच नवंबर 2013 को। दोस्तों कब लॉन्च किया था? पाँच नवंबर 2013 को इसरो के द्वारा दोस्तों भारत का प्रथम मंगल मिशन लॉन्च किया गया था। तो मेरे दोस्तों अब मंगल ग्रह पर दोस्तों बहुत सारे मिशन गए हैं। तो मंगलयान को तो भारत ने लॉन्च किया था, एक दोस्तों नासा ने लॉन्च किया था मार्स ओडिसी, नासा का मंगल मिशन था मार्स ओडिसी दोस्तों, जो दोस्तों हिम शीतल जल की सूचना दी थी नासा को। दोस्तों नासा ने एक और उपग्रह लॉन्च किया दोस्तों था मंगल ग्रह के लिए, उसका नाम था मार्स क्यूरियोसिटी। क्या नाम था? मार्स क्यूरियोसिटी रोवर दोस्तों, जिन्होंने जीवन की संभावना के बारे में बताया था। और चाइना ने दोस्तों प्रथम मंगल मिशन लॉन्च किया था जिसका नाम था तियानवेन फर्स्ट। क्या नाम था दोस्तों मेरे? तियानवेन फर्स्ट चाइना ने लॉन्च किया था मंगल ग्रह के लिए। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा ग्रह अपने अक्ष पर सबसे तेजी से घूर्णन करता है? निम्नलिखित में से दोस्तों कौन सा ग्रह अपने अक्ष पर सर्वाधिक तेजी से घूर्णन करता है? तो बृहस्पति दोस्तों अपने अक्ष पर सबसे तेजी से घूर्णन करता है। कौन सा ग्रह मेरे लाल एवं लालियो? तो बृहस्पति दोस्तों अपने अक्ष पर सबसे तेजी गति से घूर्णन करता है। बृहस्पति सबसे भारी ग्रह है और दूरी के अनुसार सूर्य से पांचवें स्थान पर है। बृहस्पति का जो अन्य नाम है वो अन्य नाम है मास्टर ऑफ गॉड, तारा सदृश, मतलब तारा के समान दोस्तों यह ग्रह है। इसके पास खुद की रेडियो ऊर्जा है, अतः इसे लघु सौर तंत्र के नाम से जानते हैं, इसलिए इसको तारा सदृश ग्रह कहते हैं और इसे पीला ग्रह के नाम से भी जानते हैं मेरे दोस्तों। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह जो दोस्तों आपका है वो बृहस्पति ही है। अपने अक्ष पर यह तेजी से घूमता है दोस्तों, दस घंटे में करीबन यह अपने अक्ष पर घूम लेता है मेरे दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों लगभग दस घंटे दोस्तों, नौ घंटा छप्पन मिनट करीबन लेता है यह। हम दोस्तों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं लाल एवं लालियो। दोस्तों यह जानकारी आपको कैसी लग रही है, इसका दोस्तों जवाब आप अवश्य कमेंट बॉक्स में देना मेरे लाल एवं लालियो। हमारा अगला प्रश्न है, फोमोस और डीमोस किस ग्रह के उपग्रह हैं? तो शनि के उपग्रह तो, तो सॉरी दोस्तों मंगल के उपग्रह दोस्तों जो आपके हैं वो फोमोस और डीमोस जो है किसके हैं? तो मंगल के उपग्रह हैं। और मंगल है लाल ग्रह, शनि है काला ग्रह दोस्तों। शनि के पास पूरे सौरमंडल में सर्वाधिक उपग्रह की संख्या है, याद रखना मेरे दोस्तों। मंगल ग्रह दोस्तों इसके पास फोमोस और डिवोस है और बुध ग्रह के पास दोस्तों बुध और शुक्र के पास कोई भी उपग्रह नहीं है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, निम्नलिखित में किस ग्रह को लेटा हुआ ग्रह भी कहते हैं? निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा ग्रह है जिसे लेटा हुआ ग्रह के नाम से जानते हैं? तो अरुण को दोस्तों, अरुण को क्या बोला गया है? लेटा हुआ ग्रह। मेरे दोस्तों अरुण देखो दोस्तों, अरुण जो दोस्तों है ये आकार में तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है। अरुण की जो खोज की गई थी वो विलियम हर्शेल के द्वारा की गई थी। अरुण की खोज कब हुई थी? सत्रह सौ इक्यासी में अरुण की खोज हुई थी। अरुण की खोज कब हुई थी? सत्रह सौ इक्यासी में दोस्तों। और अगर मैं पूछूं वरुण की कब खोज कब हुई थी तो क्या बोलोगे? अठारह सौ छियालीस बोलना, याद रखना। वरुण की खोज कब हुई थी? अठारह सौ छियालीस में हुई थी। तो अरुण की खोज किसने की थी दोस्तों थी? तो दोस्तों अरुण जो था इसका खोज किया गया था विलियम हर्शेल के द्वारा सत्रह सौ इक्यासी में, और अरुण ग्रह को लेटा हुआ ग्रह भी बोला गया है। मेरे दोस्तों अरुण जो आपका है ये पूर्व से पश्चिम की ओर सूर्य की परिक्रमा करता है दोस्तों, और शुक्र भी आपका पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमा करता है। अरुण के पास दोस्तों उपग्रह की संख्या है सत्ताईस।
दोस्तों अरुण के पास कितने दोस्तों उपग्रह हैं? 27 उपग्रह हैं। अरुण जो है वो पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमा करता है सूर्य के चारों तरफ दोस्तों। अरुण का अक्षीय झुकाव जो दोस्तों आपका है वो लगभग 97 डिग्री है, इसीलिए इसे लेटा हुआ ग्रह के नाम से जानते हैं। मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों, हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और हमारा अगला दोस्तों प्रश्न क्या है वो आपके स्क्रीन पे दोस्तों है। देखो, कौन सा ग्रह दूरबीन से देखने पर हरी डिस्क जैसी दिखाई पड़ती है? कौन सा ऐसा ग्रह है जिसे दूरबीन से देखने पर हरी डिस्क जैसी दिखाई देती है? तो याद रखना इसका आंसर हो जाएगा सी, अरुण ग्रह दोस्तों, जो, जो पृथ्वी से दोस्तों देखने पर, दूरबीन से देखने पर, सॉरी, दूरबीन से देखने पर हरी डिस्क जैसी दिखाई देती है। और अरुण की खोज कब हुई थी मैंने तुरंत न बताया आपको, ये बताओ कमेंट बॉक्स में। अरुण के पास कितने उपग्रह हैं? 27 उपग्रह हैं दोस्तों। और अरुण दोस्तों दूरबीन से देखने पर हरी डिस्क जैसी दिखाई देती है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। किस ग्रह का घनत्व पानी से कम है, अतः इसे, अतः उसे तैरता हुआ ग्रह कहते हैं? ऐसा कौन सा ग्रह है जिसका घनत्व पानी से कम है और इसे तैरता हुआ ग्रह बोलते हैं? तो शनि दोस्तों, शनि का घनत्व जो दोस्तों आपका है ये पानी से कम है और इसे तैरता हुआ ग्रह बोलते हैं। शनि का और भी नाम है गैसों का गोला, गैलेक्सी समान ग्रह, तैरता हुआ ग्रह। क्यों बोलते हैं तैरता हुआ ग्रह? क्योंकि इसका घनत्व पानी से कम है। मेरे दोस्तों, शनि का जो सबसे बड़ा उपग्रह है वो टाइटन है। शनि का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा? टाइटन। शनि दोस्तों वलय युक्त ग्रह शनि है और शनि के पास सर्वाधिक वलय है। अब दोस्तों वलय युक्त ग्रह एक और है, अरुण भी दोस्तों वलय युक्त ग्रह है, याद रखना। दोस्तों यह पृथ्वी, यह पृथ्वी जैसा एकमात्र ग्रह है जिसका स्वयं का वायुमंडल है, यानी कि शनि के पास दोस्तों अपना वायुमंडल है और पृथ्वी जैसा यह पूरे सौरमंडल का एकमात्र ग्रह है जिसके पास अपना खुद का वायुमंडल है दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों, शनि को का मैंने क्या नाम बताया? गैसों का गोला, गैलेक्सी समान ग्रह और तैरता हुआ ग्रह दोस्तों किसे बोलते हैं मेरे लाल एवं लालियों? तो शनि को बोलते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह दोस्तों गैनीमीड है और गैनीमीड दोस्तों किसका उपग्रह है? तो बृहस्पति का उपग्रह है गैनीमीड। मैंने दोस्तों आपको तुरंत बताया था ना बृहस्पति के बारे में कि बृहस्पति सबसे बड़ा ग्रह सौरमंडल का है। बृहस्पति का सबसे बड़ा उपग्रह गैनीमीड है और गैनीमीड की खोज गैलीलियो ने की थी, याद रखना। बृहस्पति अपने अक्ष पर सबसे तेजी से घूर्णन करता है। बृहस्पति को दोस्तों बोला गया है मास्टर ऑफ गॉड, तारा सदृश। तारा सदृश क्यों बोला गया? क्योंकि इसके पास खुद की रेडियो ऊर्जा है और इसे लघु सौर तंत्र कहते हैं, इसीलिए इसके पास यह एकमात्र ऐसा सौरमंडल का ग्रह है जिसके पास तारा और ग्रह दोनों का गुण दोस्तों है। मेरे प्यारे दोस्तों, हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और हमारा दोस्तों पच्चीसवां प्रश्न, चौबीसवां प्रश्न दोस्तों है, किस ग्रह का उपग्रह टाइटन है? तो टाइटन दोस्तों याद रखना, टाइटन जो है ये शनि का उपग्रह दोस्तों टाइटन है। और टाइटन की खोज दोस्तों क्रिश्चियन हाइजोन ने की थी। टाइटन की खोज किसने की थी? क्रिश्चियन, क्रिश्चियन हाइजोन। फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। टाइटन की खोज क्रिश्चियन हाइजोन ने की थी और अगर कोई पूछ दे आपसे कब किया गया था तो सोलह सौ पैंसठ में किया गया था दोस्तों। किसका खोज? तो टाइटन का खोज दोस्तों। किसका मेरे लाल एवं लालियो? तो टाइटन का खोज मेरे दोस्तों। किसका? तो टाइटन का खोज मेरे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों, हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा ग्रह सर्वाधिक ठंडा ग्रह है? निम्नलिखित में कौन सा ग्रह सर्वाधिक ठंडा ग्रह है? तो दोस्तों वर-, वरुण। वरुण दोस्तों सर्वाधिक ठंडा ग्रह है। वरुण के पास उपग्रह है चौदह, याद रखना। वरुण दोस्तों, वरुण की खोज किसने की थी? मैंने तुरंत बताया ना, वरुण की खोज किसने की थी, तो ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। मैं आपको रिवीजन करवाता हूँ। अरुण, अरुण की खोज किसने की थी? विलियम हर्शेल ने की थी सत्रह सौ इक्यासी में। और वरुण के बारे में आपको बताना है मेरे लाल एवं लालियो। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा ग्रह सर्वाधिक ठंडा और सर्वाधिक गर्म है? निम्नलिखित में कौन सा ऐसा ग्रह है जो सर्वाधिक ठंडा है और सर्वाधिक गर्म है दोस्तों? अर्थात आप समझ गए होंगे, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था दोस्तों कि सर्वाधिक ठंडा दोस्तों दिन में सर्वाधिक ठंडा होता है, सॉरी दोस्तों रात में सर्वाधिक ठंडा होता है और दिन में सर्वाधिक गर्म होता है दोस्तों। रात में टेम्परेचर जो होता है करीबन एक सौ तिहत्तर डिग्री माइनस में होता है और दोस्तों दिन में दोस्तों करीबन चार सौ के पार हो जाता है। तो वह ग्रह कौन सा है आप समझ ही गए होंगे, बुध दोस्तों। कौन सा ग्रह है? बुध, जो सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है। अगला प्रश्न आपका, निम्नलिखित में कौन सा ग्रह सूर्य की परिक्रमा पूर्व से पश्चिम की ओर करता है? तो पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमा करने वाला जो सूर्य का जो दो ग्रह है वो कौन सा ग्रह है? तो एक तो दोस्तों शुक्र है, एक कौन सा दोस्तों है? शुक्र। और दूसरा मेरे लाल एवं लालियो कौन सा है? दूसरा है दोस्तों अरुण, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों, अर्थात इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों डी। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न दोस्तों क्या है वो देखते हैं मेरे लाल एवं लालियो। तो हमारा अगला प्रश्न है, अरुण ग्रह की खोज किसने की थी? मैं बताऊंगा आपको दोस्तों कि कब किया गया था अरुण ग्रह की खोज दोस्तों। तो ये किया गया सत्रह सौ इक्यासी में, और किसके द्वारा किया गया था ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में, क्योंकि मैं स्टार्टिंग में दोस्तों कई बार आपको बता चुका हूँ। मेरे, मेरा अगला प्रश्न दोस्तों आप है, वरुण ग्रह की खोज किसने की? चलो मैं बता देता हूँ ये वाला कि जहान गौले ने की थी। जहान गौले ने दोस्तों वरुण ग्रह की खोज की थी, इसका आंसर हो जाएगा बी। और अगर पूछूं कब किया गया था दोस्तों, तो ये आप बताओ कब किया गया था वरुण ग्रह की खोज मेरे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं जितना भी प्रश्न दोस्तों आपको आगे करवा रहा हूँ वो पीछे ही लगभग मैंने आपको बोल दिया। गैलीलियो के द्वारा दोस्तों टाइटन की खोज की गई थी। टाइटन शनि का दोस्तों उपग्रह है मेरे लाल एवं लालियो। दोस्तों प्लूटो, दोस्तों प्लूटो को कब बौने ग्रह की सूची में रखा गया था? प्लूटो को दोस्तों कब बौने ग्रह की सूची में रखा गया था? तो प्लूटो को दो हज़ार छह में बौने ग्रह की सूची में रखा गया था। अब दोस्तों यहाँ से आपके मन में एक प्रश्न आया होगा कि प्लूटो को क्यों बनाया गया बौना ग्रह?
देखो दोस्तों, सबसे पहले हम यह जानते हैं कि प्लूटो की खोज कब हुई थी। तो प्लूटो की खोज जो हुई थी वो 1930 में हुई थी। कब हुई थी? 1930 में। और किसने किया था? तो क्लाड टॉमबैक ने किया था। किसने किया था? क्लाड टॉमबैक ने। और इसे बौना ग्रह दोस्तों कब बना दिया गया याद रखना, तो 2006 में बना दिया गया था। क्यों दोस्तों? देखो पराग सम्मेलन हुआ था दोस्तों, पराग सम्मेलन 2006 में हुआ था और 75 देशों के वैज्ञानिकों ने दोस्तों मिल करके 75 देशों के 2500 वैज्ञानिकों ने दोस्तों यम को अर्थात प्लूटो को बौने ग्रह में डाल दिया। इसका कारण दोस्तों यही था दोस्तों कि प्लूटो दोस्तों जो था ये चंद्रमा आकार में चंद्रमा से छोटा था, इसकी कक्षा दोस्तों वृत्ताकार नहीं थी। और सबसे महत्वपूर्ण कारण था दोस्तों कि यह जो था दोस्तों ये वरुण ग्रह की कक्षा में प्रवेश कर रहा था। वरुण मतलब नेपच्यून की कक्षा में दोस्तों, नेपच्यून की ऑर्बिट में यह प्रवेश कर रहा था। दोस्तों ग्रह क्या है? तो ग्रह वही होते हैं जिसके पास अपना कक्षा है और सूर्य की परिक्रमा दोस्तों दीर्घवृत्ताकार मार्ग से कर रही है, वही ग्रह कहलाती है। लेकिन यम के पास दोस्तों अपना ऑर्बिट नहीं था, इस कारण से सभी वैज्ञानिकों ने दोस्तों पराग सम्मेलन 2006 में ही प्लूटो को बौने ग्रह की सूची में डाल दिया। मेरे दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न दोस्तों इक्कीसवां प्रश्न है कि प्लूटो की खोज दोस्तों किसके द्वारा की गई थी। यहाँ टाइपिंग मिस्टेक हो गया, कब किया गया था, नहीं कब किया गया दोस्तों प्लूटो की खोज, तो मैंने तो बता ही दिया आपको स्टार्टिंग में कि 1930 में किया गया था। और किसके द्वारा किया गया था तो याद रखना क्लाड टॉमबैक के द्वारा किया गया। किसके द्वारा किया गया प्लूटो की खोज दोस्तों? तो क्लाड टॉमबैक के द्वारा प्लूटो की खोज की गई थी 1930 में। प्लूटो को बौने ग्रह में कब डाला गया दोस्तों? तो ये आप बताओ मेरे लाल एवं लालियों कमेंट बॉक्स में। हमारा अगला प्रश्न है, सेलेनोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? तो चंद्रमा का अध्ययन होता है सेलेनोलॉजी में। चंद्रमा का अध्ययन होता है सेलेनोलॉजी में। चंद्रमा को बोलते हैं जीवाश्म ग्रह दोस्तों। चंद्रमा को क्या बोलते हैं? जीवाश्म ग्रह। दोस्तों प्लूटो से एक प्रश्न याद रखना कि प्लूटो को बोला गया, प्लूटो का उपनाम है पाताल लोक का ईश्वर, पाताल लोक का देवता के नाम से प्लूटो को जानते हैं। तो सेलेनोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? चंद्रमा का अध्ययन होता है। दोस्तों देखो चंद्रमा दोस्तों पांचवा सबसे बड़ा उपग्रह है सौरमंडल का। सबसे बड़ा उपग्रह दोस्तों बृहस्पति का है, गैनीमीड, याद रखना सौरमंडल का। दोस्तों चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है। चंद्रमा पर क्या वायुमंडल दोस्तों नहीं है। चंद्रमा का जो गुरुत्वीय क्षेत्र है वो पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र का एक बट्टा छः है। और चंद्रमा का जो एक चंद्रमा पर एक पर्वत है लिबनिटीज पर्वत दोस्तों, ये कहाँ पर है? तो चंद्रमा पर है लिबनिटीज पर्वत मेरे लाल एवं लालियो। मेरे दोस्तों तो अगला प्रश्न हमारा है, चंद्रमा का गुरुत्वीय क्षेत्र पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र का कितना है? मैंने तुरंत ना आपको बोला है मेरे लाल एवं लालियो, तो आप बताओ कमेंट बॉक्स में कितना है मेरे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, चंद्रमा पर जाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो चंद्रमा पर जाने वाला दोस्तों प्रथम व्यक्ति था नील एंगस्ट्रॉम।
चंद्रमा पर दोस्तों जो गया था नील एंगस्ट्रॉम, वो दोस्तों नील एंगस्ट्रॉम गए थे, बज एल्ड्रिन गए थे और माइकल कॉलिंस गए थे। लेकिन सर्वप्रथम चंद्रमा की सतह पर उतरने वाले व्यक्ति थे नील एंगस्ट्रॉम। देखो दोस्तों, चंद्रमा पर दोस्तों यह गए थे नासा मिशन के तहत और नासा का वो मिशन का नाम था अपोलो 11। और अपोलो 11 दोस्तों जहां पर उतरा था उस जगह का नाम रखा गया सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी। क्या रखा गया? सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी। तो यहाँ से आपका प्रश्न बनता है कि नील एंगस्ट्रॉम कब गए थे या अपोलो 11 कब गया चंद्रमा की सतह पर? तो 1969 को गया था। कब गया था? 1969 को गया था दोस्तों। और कौन-कौन गए थे? नील एंगस्ट्रॉम गए थे, बज एल्ड्रिन गए थे और माइकल कॉलिंस, तीन व्यक्ति गए थे। मेरे दोस्तों चंद्रमा का अध्ययन किसमें होता है? सेलेनोलॉजी में होता है। अगला प्रश्न है, चंद्रयान प्रथम कब लॉन्च हुआ था? दोस्तों चंद्रयान प्रथम लॉन्च हुआ था 22 अक्टूबर 2008 को। 22 अक्टूबर 2008 को चंद्रयान प्रथम लॉन्च हुआ। 22 जुलाई 2019 को चंद्रयान सेकेंड लॉन्च हुआ दोस्तों, और 14 जुलाई 2023 को चंद्रयान थर्ड लॉन्च हुआ था। याद रखना, चंद्रयान थर्ड कब लॉन्च हुआ? 14 जुलाई 2023 को चंद्रयान थर्ड लॉन्च हुआ था। मेरे लाल एवं लालियों, मेरे प्यारे दोस्तों, दोस्तों याद रखना, चंद्रमा की सतह पर उतरने वाला पहला अंतरिक्ष यान था लूना सेकेंड। चंद्रमा की सतह पर उतरने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान का नाम क्या था? तो लूना सेकेंड दोस्तों। क्या नाम था? लूना सेकेंड। और ये जो दोस्तों लूना सेकेंड था ये 13 सितंबर 1959 को गया था। और ये किस देश का मिशन था? तो रूस का मिशन था दोस्तों। चंद्रमा की सतह पर उतरने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान का नाम था लूना सेकेंड, जो 13 सितंबर कब गया था? 13 सितंबर 1959 को गया था। मेरे लाल एवं लालियों।
अगला प्रश्न है दोस्तों, चंद्रयान थ्री कब लॉन्च किया गया था? चंद्रयान थ्री दोस्तों कब लॉन्च किया गया था? तो याद रखना 14 जुलाई 2023 को चंद्रयान थ्री लॉन्च किया गया था। चंद्रयान फर्स्ट 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया। चंद्रयान सेकेंड 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया था। और 13 सितंबर दोस्तों 13 सितंबर 1959 को चंद्रमा की सतह पर उतरने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान जो बना था, इसका नाम था लूना। दोस्तों लूना थर्ड, लूना थर्ड दोस्तों ये चंद्रमा की सतह पर उतरने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान था जो 13 सितंबर 1959 को गया था और ये सोवियत संघ द्वारा लॉन्च किया गया था। मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों, चंद्रयान थर्ड लॉन्च किया गया 14 जुलाई 2023 को, इसका आंसर हो जाएगा सी। 22 जुलाई 2019 को चंद्रयान सेकंड लॉन्च किया गया था और थर्ड जुलाई को दोस्तों और 22 अक्टूबर 2008 को चंद्रयान फर्स्ट लॉन्च किया गया था। चंद्रयान टू दोस्तों सफल नहीं हुआ था। तो दोस्तों जहां पर यह क्रैश हुआ उसका नाम तिरंगा पॉइंट रखा गया था और चंद्रयान थ्री जहां सॉफ्ट लैंडिंग किया दोस्तों था उसका नाम शिव शक्ति पॉइंट रखा गया था। चंद्रयान टू दोस्तों जहां क्रैश किया उसका नाम क्या रखा गया? तिरंगा पॉइंट। और चंद्रयान थ्री दोस्तों जहां पर सॉफ्ट लैंडिंग किया उसका नाम क्या रखा गया? तो ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में।
मेरे दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, चंद्रमा पर मिशन भेजने वाला दुनिया का पहला देश कौन है? चंद्रमा पर मिशन भेजने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा है? तो रूस, सोवियत संघ दोस्तों। कौन सा है दोस्तों? सोवियत संघ। और दोस्तों, चंद्रमा की सतह पर उतरने वाला पहला अंतरिक्ष यान क्या नाम क्या था? लूना दोस्तों, लूना सेकेंड दोस्तों, सॉरी मैंने उस समय थर्ड बोल दिया था। लूना सेकेंड याद रखो, सही कर लेना, लूना सेकेंड चंद्रमा की सतह पर उतरने वाला पहला अंतरिक्ष यान था जो 13 सितंबर 1959 को दोस्तों सोवियत संघ के द्वारा लॉन्च किया गया था। और मेरे दोस्तों, अमेरिका ने नासा, अमेरिका का नासा एजेंसी दोस्तों अपोलो ग्यारह लॉन्च किया था। मानव द्वारा भेजा, मानव भेजने वाला पहला अंतरिक्ष मिशन दोस्तों जो था वो अपोलो 11 ही था, जिसमें नील एंगस्ट्रॉन्ग, बज एल्ड्रिन और माइकल कॉलिंस चंद्रमा पर गए थे। जहां पर अपोलो 11 उतरा था उसका नाम सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी रखा गया था। जहां पर चंद्रयान थ्री ने सॉफ्ट लैंडिंग किया उसका नाम शिव शक्ति पॉइंट रखा गया, याद रखना। मेरे दोस्तों, हमारा अड़तीसवां प्रश्न है, चंद्रमा पर मानव को ले जाने वाला पहला अंतरिक्ष यान कौन है? तो दोस्तों अपोलो 11 है। और चंद्रमा पर जाने वाला पहला अंतरिक्ष यान लूना सेकेंड। चंद्रमा पर मानव को ले जाने वाला पहला अंतरिक्ष यान अपोलो दोस्तों अपोलो 11 या अपोलो सेकेंड। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, लिबनिटीज पर्वत कहाँ स्थित है? लिबनिटीज पर्वत दोस्तों कहाँ स्थित है? तो चंद्रमा पर स्थित है दोस्तों लिबनिटीज पर्वत, जिसकी ऊंचाई करीबन पैंतीस हजार फीट है और यह चंद्रमा का सबसे ऊंचा पर्वत है। चंद्रमा का अध्ययन क्या कहलाता है? सेलेनोलॉजी। चंद्रमा का अन्य नाम क्या है? जीवाश्म ग्रह। और चंद्रमा पर धूल का मैदान है जिसे शांति सागर के नाम से जानते हैं, जो अंधकार में दोस्तों है। मेरे प्यारे दोस्तों, चंद्रमा जो है ये सौरमंडल का पांचवा सबसे बड़ा उपग्रह है। सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। मेरे दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है कि सुपर मून की स्थिति कब होती है? दोस्तों प्रश्न क्या है हमारा मेरे लाल एवं लालियो? तो सुपर मून, देखो दोस्तों, चंद्रमा में तीन तरह के मूनों की घटना होती है। एक होता है सुपर मून होता है, एक होता है ब्लू मून, एक होता है ब्लड मून। तो सुपर मून की घटना दोस्तों कब घटती है? जब चंद्रमा पृथ्वी के सर्वाधिक निकट होती है तो घटती है। जब चंद्रमा पृथ्वी के सर्वाधिक निकट होती है तो कौन सा दोस्तों घटना घटता है? सुपर मून की। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों डी। याद रखना, सुपर मून को दोस्तों पेरिजी फुल मून के नाम से भी जानते हैं। और दोस्तों याद रखना, जब सुपर मून की घटना होती है तो चंद्रमा और दिनों से चौदह प्रतिशत ज्यादा बड़ा और तीस प्रतिशत अधिक चमकीला दिखाई देती है। यही दोस्तों सुपर मून है, जिसे पेरिजी फुल मून के नाम से भी जानते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, धूमकेतु कितने वर्षों के अंतराल पर दिखाई देगा? दोस्तों धूमकेतु, दोस्तों याद है, जब कोई धूमकेतु सूर्य के निकट पहुंचता है तो गर्म होने के बाद गैस के फुहारे निकलने लगते हैं और उसमें पूंछ जैसी संरचना बन जाती है। वही दोस्तों क्या है? तो धूमकेतु है। और धूमकेतु दोस्तों छिहत्तर वर्ष के अंतराल पर दिखाई देता है। कितना? 76 वर्ष के अंतराल पर दिखाई देता है। यह अंतिम बार दोस्तों कब दिखाई दिया था? तो 1986 में दिखाई दिया था। कब मेरे लाल एवं लाली हो? तो 1986 में। और छिहत्तर वर्षों के बाद दिखाई देता है दोस्तों, तो अब जो दिखाई देगा ये दिखाई देगा दो हजार बासठ में मेरे लाल एवं लालियों। दोस्तों देखो, धूमकेतु छिहत्तर वर्षों के अंतराल पर दिखाई दे, दिखाई दिया देता है। यह अंतिम बार उन्नीस सौ छियासी में दिखाई दिया, अब दिखाई देगा दो हज़ार बासठ में मेरे लाल एवं लालियों। हमारा अगला प्रश्न है, धूमकेतु अंतिम बार किस वर्ष दिखाई दिया था? तो मैंने तुरंत में बोला दोस्तों उन्नीस सौ छियासी में। दोस्तों कब मैंने बोला? उन्नीस सौ छियासी में मेरे लाल एवं लालियों। अगला प्रश्न है दोस्तों, सर्वाधिक बड़ा एवं चमकीला क्षुद्रग्रह कौन सा है? सर्वाधिक बड़ा एवं चमकीला क्षुद्र ग्रह का नाम है सेरस। क्या नाम है दोस्तों? सेरस। सेरस जो है ये सर्वाधिक बड़ा और चमकीला क्षुद्र ग्रह है और इसकी खोज जो की गई थी वो पियाजी के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा दोस्तों सेरस की खोज की गई थी? तो याद रखना पियाजी के द्वारा मेरे लाल एवं लाली। किसके द्वारा खोजा गया सेरस को? तो पियाजी के द्वारा। पियाजी थे इटली के मेरे दोस्तों, और पियाजी सर्वाधिक बड़ा एवं चमकीला क्षुद्र ग्रह है। दोस्तों क्षुद्र ग्रह जो आपका है ये मंगल और बृहस्पति के मध्य पाया जाता है। क्षुद्र ग्रह दोस्तों ये परिक्रमा करता है पश्चिम से पूर्व की ओर। दोस्तों प्लूटो को भी क्षुद्र ग्रह बनाया गया दो हज़ार छह में बनाया गया था और क्षुद्र ग्रह की उत्पत्ति दोस्तों ग्रहों के विस्फोट के फलस्वरूप हुआ है। नंगी आंखों से देखा जाने वाला एकमात्र क्षुद्र ग्रह का नाम है फोरवेस्टा। फोरवेस्टा दोस्तों नंगी आंखों से देखा जाने वाला एकमात्र क्षुद्र ग्रह। देखो क्षुद्र ग्रह के टकराने से, क्षुद्र ग्रह जब भी पृथ्वी के किसी हिस्से से टकराता है तो वहां पर एक विशाल गर्त बनता है। दोस्तों दोस्तों जैसे कि एक झील भी बना है, इसी विशाल गर्त में एक झील बना, उसका नाम है लोनार झील। क्षुद्र ग्रह के टकराने से एक झील बना, उस झील का नाम क्या है? लोनार झील। और लोनार झील दोस्तों किस राज्य में है? तो ये आप बताओ मेरे लाल एवं लालियो कमेंट बॉक्स में कि लोनार झील जो आपका है ये किस किस राज्य में है। मेरे दोस्तों तो नंगी आंखों से देखा जाने वाला एकमात्र क्षुद्र ग्रह कौन सा है? फोरवेस्टा। सर्वाधिक चमकीला क्षुद्र ग्रह कौन सा है? तो दोस्तों सेरस है। सेरस की खोज पियाजी ने की थी। पियाजी कहाँ के थे? तो इटली के थे दोस्तों। कहाँ के थे? इटली के। हमारा अगला प्रश्न है, क्षुद्र ग्रह से क्षुद्र ग्रह के पृथ्वी से टकराने पर लोनार झील का निर्माण हुआ है और यह किस राज्य में है लोनार झील? तो लोनार झील है महाराष्ट्र में। हरिके झील पंजाब में है दोस्तों। हरिके झील कहाँ है? पंजाब में। दालमा झील हरियाणा में। दालमा झील कहाँ? हरियाणा में दोस्तों है। महाराष्ट्र में है लोनार झील दोस्तों, और थोल झील है गुजरात में। कौन सा झील? थोल झील। हमारा दोस्तों अगला प्रश्न है, कृत्रिम उपग्रह का परिभ्रमण काल कितने समय का होता है? कृत्रिम उपग्रह का दोस्तों परिभ्रमण काल जो होता है ये 24 घंटे का होता है और ये जो स्थापित होता है ये छत्तीस हजार किलोमीटर पर स्थापित होता है कृत्रिम उपग्रह मेरे लाल एवं लाली। मेरे दोस्तों पहला जो कृत्रिम उपग्रह था उसका नाम था स्पुतनिक दोस्तों, स्पुतनिक एक, जो 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को रूस के द्वारा लॉन्च किया गया था। और प्रथम भारतीय कृत्रिम उपग्रह दोस्तों था, इसका नाम था आर्यभट्ट। आर्यभट्ट को 19 अप्रैल 1975 को लॉन्च किया गया था। याद रखना मेरे लाल एवं लालियों। तो कृत्रिम ग्रह कितने किलोमीटर पर स्थापित किया जाता है? तो छत्तीस हजार किलोमीटर पे लगभग दोस्तों। कृत्रिम उपग्रह को दुनिया में प्रक्षेपित करने वाला पहला देश कौन है? कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने वाला दुनिया का पहला देश कौन है दोस्तों?
कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने वाला दुनिया का पहला देश कौन है? तो रूस है दोस्तों। कौन सा देश है? रूस। और रूस ने कौन सा उपग्रह लॉन्च किया? स्पुतनिक फर्स्ट दोस्तों, चार अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को। कब? तो चार अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को। दोस्तों अब कॉपी पेन लेके बैठा करो, साथ साथ नोट करते रहो। दोस्तों याद रखना, मैं आपको लगभग इस टॉपिक के सभी एमसीक्यू करवा रहा हूं जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। अगर दोस्तों आप प्रैक्टिस सेट मारते होंगे तो आपको इस तरह के प्रश्न मिलते होंगे दोस्तों, अवश्य मिलते होंगे। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, रूस द्वारा पहला कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक फर्स्ट कब लॉन्च किया गया था? तो रूस के द्वारा पहला कृत्रिम उपग्रह जो था स्पुतनिक फर्स्ट, ये कब लॉन्च किया गया था? मैंने तुरंत बोला ना कि 1957 में। अब देखो दोस्तों 1957 कौन सा ऑप्शन है, खोज लो। ए दोस्तों, कौन सा है? ए। तो 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को स्पुतनिक फर्स्ट रूस के द्वारा लॉन्च किया गया था और ये दुनिया का पहला कृत्रिम उपग्रह था दोस्तों जो अंतरिक्ष में लॉन्च हुआ था, स्पुतनिक फर्स्ट मेरे लाल एवं लालियों। हमारा अगला प्रश्न है, भारत ने अपना प्रथम उपग्रह आर्यभट्ट को किस वर्ष लॉन्च किया था? तो भारत ने अपना पहला उपग्रह आर्यभट्ट को कब लॉन्च किया था? इसका जवाब आप दो कमेंट बॉक्स में दोस्तों, मैंने भी आपको बताया है थोड़ी देर पहले दोस्तों, इसका जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में दोस्तों। हमारा उनचासवां प्रश्न दोस्तों है, कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में कितनी दूरी पर स्थापित किया जाता है? दोस्तों मैंने ये भी बताया था आपको कि छत्तीस हजार किलोमीटर पर स्थापित किया जाता है और इसका परिभ्रमण काल जो होता है चौबीस घंटे का होता है। सबसे पहले इसे रूस ने लॉन्च किया दोस्तों कृत्रिम उपग्रह को, कब? तो 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को स्पुतनिक फर्स्ट को लॉन्च किया था। मेरे दोस्तों हमारा पचासवां प्रश्न दोस्तों है, आखिरी प्रश्न दोस्तों है, जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको कि क्षुद्र ग्रह किन क्षुद्र ग्रह की पट्टी किन दो ग्रहों के बीच पाई जाती है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में दोस्तों। और मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, आपको बताना है बृहस्पति ग्रह के बारे में आप आपने आज जो भी सीखा इसकी संपूर्ण जानकारी दोस्तों आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। दोस्तों यह जानकारी आपको कैसा लगा, यह दोस्तों ऑब्जेक्टिव दोस्तों आपको कैसा लगा, इसका दोस्तों फीडबैक आप अवश्य दोस्तों कमेंट बॉक्स में देना और अपने दोस्तों को भी शेयर करो ताकि उसको भी दोस्तों किसी भी एग्जाम में दोस्तों उसको भी सहायता मिल सके। थैंक यू सो मच मेरे लाल एवं लालियों।